हेलो फ्रेंज स्वागर थे आपका बन्दा की रसुई में तो आज हम एकदम सुध और बहुत ही बढ़ियां तरीके से मिक्सी में जूस निकालना बताएंगे संत्रे का औरेंज जूस जिसे बनाना बहुत ही असान है और एकदम अच्छे से निकल जाएगा हम मिक्सी में तो इसके लिए हम संत्रा ले लिए हैं 500 ग्रम और इसे अच्छे से क्लेन कर लिए हैं वाश कर लिए हैं अब क्या करेंगे इसके उपर का जो छिलका है इसे हम असाने जे निकाल लेंगे एक साइड में हम छिलके संत्रे को रख लिए थे देखिए एकदम अच्छे से हम क्ली कर लें trzy two सर्फ चिल कर लिए जवाला जूसर में तो हम फिल साथ लें लेट संगे को रहा करोल के लिदेंगे लें जूसर जलका रह जाएगा और फिल चुछर बन गना चनirie ए लेदीे लाट जनने बाहर निकल जाता है, तो ऐसे ही हम थोड़ा-थोड़ा करके सारे संत्रे को आइड कर देंगे, और बारी-बारी करके हम पीशेंगे, तो देखिए कुछ इस तरीके से सारे संत्रे को आइड कर दिये हैं, और इसके उपर से हम कभर लगा देंगे, अब इसको हम एक सीजार में पीछ लेंगे रुक रुक के पीछेंगे तो बहुत ही अच्छा सब संत्रे का जूस बन के तियार हो जाएगा ये देखिए मेरा जूस एकदम अच्छे से साइड में निकल चुका है और इसे हम ग्लास में सब करेंगे जूसर में पीछने से क्या होता है कि हमें छाने की जरूरत नहीं पड़ती है जूस एकदम अच्छे से निकल जाता है और उपर का जो कच्रा होता है वो बीच में रह जाता है उसे आप आराम से निकाल के वोश कर सकते हैं तो ऐसे ही हम बारी-बारी करके दो-तीन बारी में पूरा संत्रे को पीछ लिए हैं, यह देखिए, पूरा जूस निकाल लिए हैं इस तरीके से, इसे साइड में करेंगे, और इसे भी हम सौप करेंगे, 500 ग्राम संत्रे से हम दो ग्लास जूस बनाएंगे, जिसे आप 4 लोग आ चाने का भी जंजट नहीं रहता है, अगर आप को इस जगह पे पसंद है, तो थोड़ा सा काला नमक डाल के भी सौप कर सकते हैं, तो देखिए, मेरा जूस बन के यह त्यार हो गया है, जूस पीने से हमारे आखों के लिए, आखों के जुरिया नहीं देखती, उमर नहीं द इसलिगा,